Hi guys, I am R S Jangir, welcome to my channel Triveni Study Circle Jaipur. आज मैं बात कर रहा हूँ निदेशक प्रारंभिक शिक्षा के बीकानेर के द्वारा जारी किए गए एक आदेश के संदर्भ में, जिसमें आपको हैदराबाद और गुवाहाटी जाने का एक सुनहरा मौका शिक्षकों के लिए दिया गया है। और मैं बात कर रहा हूँ इसमें कि आप कैसे वहाँ पर जा सकते हैं और क्या-क्या सुविधाएँ आपको वहाँ पर मिलेंगी, इन सभी के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अवश्य सब्सक्राइब कर रहे हैं, ताकि इसी प्रकार के जो भी आदेश और जो भी अपडेट्स जो है आपको मिलते रहें। और साथ ही इंग्लिश ग्रामर के जो चैप्टर्स हैं वो भी जो है आप तक पहुँचते रहें, उसमें स्पोकन इंग्लिश भी जो है शामिल है। फिलहाल मैं बात कर रहा हूँ निदेशक प्रारंभिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर के द्वारा जारी किए गए इस आदेश के संदर्भ में कि एन ई पी 2020 हेतु कक्षा एक से पाँच में शिक्षण कार्य कराने वाले शिक्षकों को सत्र 2024-25 में ccrt नई दिल्ली के द्वारा प्रशिक्षण जो आयोजित किया जा रहा है उसके संदर्भ में ये आदेश जारी है। और इसमें वहाँ पर आपको क्या करना है, कैसे आप वहाँ पर जा सकते हैं, ये इसमें बताया गया है कि उपयुक्त विषयांतर्गत लेख है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार कक्षा एक से पाँच में शिक्षण कार्य कराने वाले शिक्षकों हेतु सत्र 2024-25 में ccrt नई दिल्ली के द्वारा प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोज्य है। इन प्रशिक्षणों में राजस्थान राज्य के शिक्षकों को शिक्षकों की राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के क्रियान्वयन हेतु प्रशिक्षण पाठ्यक्रम निर्धारित किया है एवं ccrt के क्षेत्रीय केंद्रों यथा हैदराबाद, गुवाहाटी, उदयपुर, नई दिल्ली पर प्रशिक्षण दिया जाएगा। प्रशिक्षण की अवधि पृथक पृथक है। इस हेतु आपके जिले से शाला दर्पण पोर्टल से दो अध्यापक एवं दो अध्यापिकाओं के नाम का चयन कर वार्षिक प्रशिक्षण कैलेंडर तैयार करने हेतु नाम प्रेषित करावें। शिक्षकों का जो चयन, इसमें आपको यहाँ से दो हर जो है ज़िले को और हर उसमें जो ब्लॉक शिक्षा अधिकारी हैं और यहाँ तक कि पी ओज़ को ये निर्देश दिया गया है आदरणीय निदेशक महोदय के द्वारा कि वहाँ से दो टीचर्स के नाम या दो अध्यापिकाओं के नाम जो है वहाँ पर भेज भेजें। दो मेल टीचर्स और दो फीमेल टीचर्स के नाम आपको भेजते हैं। टोटल जो है इसमें दस का चयन किया जाएगा और शिक्षकों के नाम के जो चयन की पात्रता है वो किस प्रकार से होती है, इसके संदर्भ में मैं आपको बता दूँ कि चयनित शिक्षक राजस्थान के शिक्षा विभाग का नियमित कार्मिक हो। सबसे पहली शर्त है कि वो नियमित कार्मिक हो। दूसरा है कि शिक्षक कक्षा एक से पाँचवीं तक शिक्षण कार्य कराते हों, एक से पाँच तक वो पढ़ाते हों। और तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि शाला दर्पण पोर्टल के अनुसार शिक्षक की आयु पंजी पंजीकरण के समय जो है वो 52 ईयर से अधिक नहीं होनी चाहिए, यानी अगर 52 ईयर से ज़्यादा है उनका है तो वो इस वर्कशॉप में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। चयन हेतु सेवारत शिक्षिकाओं को प्राथमिकता दी जाएगी। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा एस सी, एस टी और ओबीसी वर्ग की जो ग्रामीण विद्यालयों के शिक्षक हैं उनको भी चयन में जो है चयन में प्राथमिकता दी जाएगी। राज्य के आदिवासी क्षेत्र के शिक्षकों को प्राथमिकता दी जानी है। जो शिक्षक पूर्व में एनईपी 2020 के प्रशिक्षण में भाग ले चुके हैं उनका नाम दोबारा नहीं भेजना है। ये एक शर्त है कि जो पहले से अगर इसमें भाग ले चुके हैं तो उनका नाम दोबारा नहीं भिजवाया जाना है। लेकिन इसके साथ साथ अब एक जो महत्वपूर्ण बात आपको मैं बता दूँ, ऊपर आपको चार रीजनल सेंटर्स की बात की गई थी, लेकिन फिलहाल जो ये आदेश जारी हुआ है उसमें दो रीजनल सेंटर्स पे ये प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं, हैदराबाद और गुवाहाटी। और इस जो प्रशिक्षण कार्यक्रम है उसका जो विषय है वो है एनईपी 2020 के अनुरूप शिक्षा में पुतली कला की भूमिका, यानी जो पुतली कला है उसकी कठपुतली जो कला है उसके ऊपर पपेट्री के ऊपर जो है ये वर्कशॉप आयोजित की जा रही है। और इसकी जो अवधि है वह 19 जून से 3 जुलाई 2024 तक ये आयोजित होगी। और कहाँ पर आयोजित होगी? ccrt का जो गूगल ऑफिस के पास माधापुर हैदराबाद में, तेलंगाना में ऑफिस है, वहाँ पर ये तेलंगाना जो का जो माधापुर हैदराबाद में जो केंद्र है ccrt का रीजनल केंद्र है, वहाँ पर यह आयोजित की जाएगी 19 जून से 3 जुलाई 2024 तक। और इसमें 10 प्रतिनियुक्त शिक्षकों का जो है डेपुटेशन किया जाएगा, उसमें मेल और फीमेल दोनों टीचर्स रहेंगे, संख्या कुछ भी हो सकती है। दो जो है इसमें 10 टीचर्स का जो है निदेशक महोदय के द्वारा एक आदेश जारी किया जाएगा और उसमें वहाँ पर आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसके साथ साथ एक आपको मैं बता दूं, दूसरा जो आयोजन दूसरी जो प्रशिक्षण कार्यक्रम है वो इसके साथ ही वही एनईपी 2020 के संदर्भ में है, लेकिन उसकी जो डेट है वो है 20 जून 2004 से 20 जून से 4 जुलाई तक, 20 जून से 4 जुलाई तक है। और ये जो है शंकरादेव कलाक्षेत्र, वहाँ पर कलाक्षेत्र है गुवाहाटी में, पंजाबरी गुवाहाटी में है और बहुत ही शानदार स्थान है, आपको मैं बता दूँ तो। और वहाँ पर जो है ये आयोजित किया जाएगा 20 जून से 4 जुलाई 2024 तक। और इसमें भी वही 10 जो शिक्षक या शिक्षिकाओं का जो है चयन किया जाएगा। और वहाँ पर भी पार्टिसिपेट करने के लिए जो संख्या रखी गई है किसी भी स्टेट से, हर स्टेट से, प्रत्येक स्टेट से एक निर्धारित संख्या होती है कि वहाँ पर 10 टीचर्स को वहाँ पर भेजा जाता है। और केवल मात्र राजस्थान से ही नहीं आते हैं, वहाँ ऑल ओवर इंडिया से जो है वहाँ पर टीचर्स आते हैं।
तो आपको एक बहुत ही सुनहरा मौका आपको गुवाहाटी और हैदराबाद जाने का आप जो है प्राइमरी टीचर्स हैं उन सभी के लिए बहुत ही सुनहरा मौका है, आपको ये मैं बता दूँ। इसके साथ साथ आपको एक जानकारी और मैं आपको दे दूँ कि दोनों ही कैंपस, हैदराबाद का और गुवाहाटी का, दोनों ही कैंपस देखने लायक हैं, बहुत ही शानदार कैंपस है। इसके साथ साथ आपको वहाँ पर अगर आप गुवाहाटी जाते हैं तो वहाँ पर एक दिन आपको जो टूर करवाया जाएगा ccrt के द्वारा, वो कामाख्या मंदिर में भी जो है आपको वहाँ पर ले जाया जाएगा। इसके साथ साथ वहाँ पर जो जूलॉजिकल पार्क है, हैदराबाद में भी अगर जूलॉजिकल पार्क वगैरह है, वहाँ पर भी आपको जब भ्रमण करवाया जाता है, क्योंकि एक दिन वो भ्रमण का कार्यक्रम रखते हैं ccrt में, और वहाँ पर आपको जो स्थानीय जितने भी जो देखने लायक जो चीज़ें होती हैं उन सभी का भ्रमण आपको करवाया जाता है। इसके साथ साथ एक और सूचना मैं आपको देना चाहूँगा जो इसमें मेंशन नहीं है कि जितना भी जो भी वहाँ खाने पीने रहने की जो सारी सुविधाएं ccrt प्रोवाइड करवाती है, यहाँ तक कि थर्ड एसी का किराया भी आपको ccrt के द्वारा प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो अभी पिछले तक तो यही जो है हमेशा होता आया है। आज अब अगर हो सकता है कोई चेंजेस हो तो उसके बारे में मैं नहीं कह सकता, लेकिन पहले जो जितने भी आयोजन होते थे इस तरह के, उसमें जहाँ तक मेरा ख्याल है सारी की सारी अगर आप इसके आदेश में जाएंगे और ccrt की साइट पे जाएंगे तो ये आपको पता चल जाएगा कि ये सारी चीज़ें आपको सुविधाएं जो है वहाँ पर ccrt के द्वारा, क्योंकि हैदराबाद में ccrt का स्वयं का जो है सेंटर है और वहाँ पर एक हॉस्टल है, वहीं पर आपको रहने के लिए बहुत ही शानदार हॉस्टल है और वहीं पर आपको रहने के लिए सुविधाएं मिलती हैं, खाने पीने की सारी सुविधाएं वहीं पर होती हैं और घूमने के लिए भी जो है एक एक दिन आपको भ्रमण के लिए वहाँ पर दिया जाता है। ये वर्कशॉप जो आयोजित की जाएगी, मेरी राय में आप सभी को जो है इसमें प्रयास करना चाहिए और जो भी इच्छुक टीचर्स हैं उनको निश्चित रूप से वहाँ पर जाना चाहिए। अगर थोड़ा सा भी एक एक और आपको मैं बता दूं, आप इंग्लिश नोइंग पर्सन्स को जो है चयन करें, क्योंकि वहाँ पर एक प्रेजेंटेशन अपने स्टेट का देना होता है, क्योंकि दोनों ही जगह हैदराबाद साउथ में है, बाहर से भी स्टेट से भी जो लोग आते हैं, तो वहाँ पर एक प्रेजेंटेशन आपको देना होता है और वो प्रेजेंटेशन लगभग काफ़ी कुछ जो है इंग्लिश में अपन प्रेजेंटेशन देते हैं ताकि दूसरे जो स्टेट के लोग हैं वो भी उसको समझ सकें। कुछ स्टेट से ऐसे आते हैं जो हिंदी नहीं समझ पाते हैं, तो वहाँ पर प्रेजेंटेशन वैसे तो इंग्लिश में ही देना होता है, बाकी आप हिंदी में भी वहाँ पर दे सकते हैं। तो इस प्रकार से जो ये आपने मेरे चैनल इसको पूरा का पूरा आपने देखा, इसके लिए thanks a lot again और thank you very much for watching my video, thanks a lot again. इसी प्रकार से अगर फिर से आपको मैं कह दूं कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अवश्य सब्सक्राइब कर लें। Thanks a lot.